इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सुनील जैन, श्रीमती मंजू जैन, प्रभात नगर, मेरठ, स्वर्गीय श्री फकीर चंद जैन, स्वर्गीय श्रीमती सरोज देवी जैन, चिलकाना, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश।
स्वर्गीय श्री घीसूलाल जी पाटनी, श्रीमती इंदु जी जैन, पायल जी जैन, हर्ष जैन, यामिनी जैन, अजमेर, राजस्थान।
पडेठिया कम कलंक डहेवी, निच निरंजन नाण मही ते परमप नहेवी। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वज्झायाणं नमो लोई सब्बिसाहुणं। बोलो 1000 भगवान आदिनाथ भगवान की, 1000 भगवान महावीर स्वामी की, आचार्य भगवान कुंद कुंद स्वामी जी महामुनिराज की, आचार्य भगवान वात्सल रत्नाकर आचार्य गुरुदेव विशुद्ध सागर जी महामुनिराज की, अहिंसा में विश्व जैन धर्म की। भव बंधुओं, आज हम सब यहाँ भगवान महावीर स्वामी के द्वारा प्रदर्शित दिव्य देशना का पान करने यहाँ आए हैं और जो हमने पूर्व में किया है वही आज हमारे उदय में आया है। क्या जो हमने पूर्व में किया है वह आज उदय में आया है। आज आप सब यहाँ धर्म श्रवण करने आए हो, श्रुत की आराधना करने आए हो, तो ये नहीं समझना कि आज का किया है आज आ रहा है। आपने पूर्व में धर्म श्रवण किया था, गुरुओं की सेवा करी थी, तो आज उसका फल उदय में है कि आपको यहाँ पर आचार्य भगवान की वाणी सुनने का, इतने बड़े मुनि संघ के दर्शन करने का लाभ प्राप्त हुआ है। ये कोई छोटा मोटा पुण्य नहीं है, पूर्व में किया है तो आज उदय में आया है। तो अब सोच लो कि हमें आगे क्या करना है। आज करेंगे तो फिर आगे फल मिलेगा। कहते हैं ना, आप लोग सब नौकरी करते हैं, काम धंधा करते हैं, करते हैं कि नहीं करते? सब करते हैं। क्यों कर रहे हैं? आज कमा कमा के आप बैंक में पैसे जमा कर रहे कि नहीं कर रहे? क्यों कर रहे हैं? कि आज कमा के रख लेंगे तो भविष्य में भोगने को मिलेगा।
कहते हैं जब लॉकडाउन आया था तो कमाई के साधन क्या थे किसी के पास? सब बंद था। मगर क्या काम में आया? जो आपने पूर्व में कमा के रखा था वह लॉकडाउन में काम में आया कि नहीं? जो आप तो सब तो जैनी हैं, आप लोग तो सब गर्मी में अनाज भर के रख ही लेते हैं घर में साल भर का, रखते कि नहीं रखते? कि साल भर का अनाज हम भर के रख लेते हैं कि वह साल भर का अनाज अगर बरसात आ गई, आंधी तूफान भी आ गया, बाढ़ आ गई, कुछ भी प्रकोप आया, हमारे घर में तो अन्न रखा है, हमारा तो काम चल ही जाएगा। जब आप सब इतने ही ज्ञानी हैं तो फिर पुण्य कमाने में क्यों कंजूसी करते हो? क्यों कंजूसी करते हो? धन कमाने में कंजूसी नहीं करते, संक्लेश करने में कंजूसी नहीं करते, किसी में नहीं करते, मगर पुण्य की क्रिया करने में ही कंजूसी क्यों करते हो? श्रुत श्रवण करने में कंजूसी क्यों करते हो? अब सोचो, कल रविवार था, सब आए थे श्रुत श्रवण करने और गुरु जी की वाणी सुनने, और सब कह रहे थे क्या प्रवचन है, क्या प्रवचन है। जब वो एक दिन इतने अच्छे लगते हैं तो जब रोज श्रुत श्रवण करोगे तो फिर महिमा ही क्या होगी। और जब आपको इतना आनंद आ रहा है ये 22 पिछियों को देखकर, 22 पिछियों को देखकर आपको इतना ही आनंद आ रहा है, तो ये सोचो जिस दिन आप अपने हाथ में पिछी लेकर बैठोगे तो फिर कितना आनंद होगा। कब तक दूसरों के दर्शन करोगे? कहते हो ना आप सब तो निश्चय वाले हो, हो कि नहीं निश्चय वाले? निश्चय धर्म को पालोगे तभी तो आगे काम चलेगा। और तो निश्चय धर्म क्या कहता है? निश्चय धर्म ये थोड़ी कहता है कि दूसरों की पूजा करते रहो। क्या निश्चय धर्म कभी कहता है कि दूसरों की पूजा करते रहो? निश्चय क्या कहता है? आपके अंदर स्वयं भगवान है, आप अपने भगवान को देखो, आप अपने भगवान को पहचानो। तो कब तक हमारी पूजा करोगे? हमारी पूजा छोड़ो, व्यवहार की क्रिया में कर रहे हो अच्छा है, मगर निश्चय में भी तो लीन होने जाओ, खुद को भी तो भगवान बना के देखो। आप कहते हो ना गुरु जी लोग कितने मुस्कुराते रहते, कितने आनंद में रहते हैं, कितने प्रसन्न रहते हैं, तो क्या आपको वो आनंद नहीं चाहिए क्या? जब अपने पड़ोसी को देखते हो कि उसका घर महल इतना अच्छा हो गया है, उसके पास बैंक बैलेंस इतना अच्छा है, मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, मेरे पास भी बैंक बैलेंस इतना होना चाहिए, मेरे पास भी गाड़ी होनी चाहिए। जब उनसे कंपटीशन कर सकते हो तो फिर हम महाराजों से कंपटीशन क्यों नहीं करते?
बताओ, जब पड़ोसी से कंपटीशन कर सकते हो, करते हो कि नहीं? कि आज इनने, हमारे रितेश भैया ने विहार कराया है तो दूसरे लोग लगे अगला बाहर गुरुजी का हम कराएंगे। कंपटीशन है कि नहीं है? जब आपस में इतना कंपटीशन करते हो तो हमसे भी कंपटीशन करके दिखाओ कि हम भी इतनी अच्छी साधना करेंगे, हम भी उत्कृष्ट महाराज बनेंगे, हम भी सामायिक करेंगे, हम भी व्रत नियम लेंगे। आज देखते हैं अब कंपटीशन किससे होता है, कौन कौन है जो गुरुजी से कंपटीशन करेगा। आपस में क्या लड़ने का, आपस में क्या करने का है? करो तो हमसे करो, लड़ो तो टक्कर वाले से लड़ना चाहिए, तब तो फिर मजा आएगा जीतने का। कमजोरों से जीते तो क्या जीते, कमजोरों से जीते तो क्या जीते, शेर से जीत के बताओ तो फिर तुम शेर कहलाओगे। तो ऐसा ही है, जब आप आए हो यहाँ पे तो घर क्यों जाना? जब आई हो इतने दूर से, हमारे जज साहब आए पटना से, कितनी दूर से आए हैं बताओ, इतनी दूर से, और इतने सारे आज तो लोगों का जन्मदिन है, सब गुरु जी के शरणों में आए हो कि गुरु जी आज हम अपना जन्मदिन मनाने आए हैं। तो जन्मदिन मनाने आए हो तो इसको एक बार मनाना है कि भवो भवो में मनाना है, कि इस जन्म को हमें नष्ट करने आए हो। जो भी यहाँ व्यक्ति आया है वह जन्मदिन मनाने नहीं आया। ये मत भावना कि मैं गुरु जी में जन्मदिन मनाने आया हूँ, मेरा जन्म सफल हो जाए। तुम्हारा जन्मदिन, तुम्हारा जन्म सफल तभी होगा जब आज के दिन आप एक छोटा सा भी व्रत गुरु जी के चरणों में ग्रहण करोगे, तभी आपका जन्मदिन सफल है। या केक काटने से, मिठाई बांटने से, इन सब से जन्म सफल नहीं होता। जन्म सफल तब होता है जिस दिन हम व्रतों का अंगीकार करते हैं। है कि नहीं? दिल्ली वाले जी, आप इतनी दूर से आए हैं और जोड़ी से आए हैं, तो कोई ना कोई व्रत तो जोड़ी से अंगीकार करना चाहिए कि गुरुजी जितनी बार मैं आपके चरणों में आऊं और इतना खर्चा करके आऊं, फ्लाइट से आए तो खर्चा हुआ कि नहीं, पटना से आए, कहाँ कहाँ से आए, तामसा से लोग आए, जन्मदिन मनाने आए हैं गुरुजी के चरणों में। अब सोचो तामसा वालों, जन्म सफल कैसे होगा? कब तक हम मुनियों की सेवा करते रहेंगे? कब तक इन मुनियों की सेवा करोगे? कभी तो ये भावना भाव कि गुरुजी आपकी पिच्छी ली थी, अब पिच्छी लेना नहीं है, अब तो आपसे परमानेंट पिच्छी खुद के पास लेके रखना है।
खुद के पास लेके रखना है वो पिच्छी को, कि जिंदगी भर अब मुझे छोटे मोटे जीवों की रक्षा नहीं करनी, अब तो यह जो इस शरीर आत्मा में पंच इंद्रिय जीव बैठा है, अब उसकी रक्षा करनी है इन चार कषायों से, उसकी रक्षा करनी है इन चार गतियों से, कि उस बेचारे जीव पे आप लोग को दया नहीं आती। बेचारा जो आपको इतना नाम ख्याति दिला रहा है, जो आपकी इतनी पूजा करा रहा है, कोई कहता है डॉक्टर साहब आए हैं, कोई कहता है डॉक्टर अमित जी आए हैं, कोई कहता है दिल्ली से आए हैं, ज्ञानी जी आए हैं, कोई कहता है बाकलीवाल जी आए हैं, कोई कहता है कासलीवाल जी आए हैं। कितना सम्मान से मुनि महाराज लोग आप लोग का नाम ले रहे हैं, कितना सम्मान नहीं कर रहे। कोई कहता है टीकमगढ़ से आए हैं, चौका लेके आए हैं, कितना कर रहे हैं। कोई गोंदिया से आया है, कितना अच्छा गाते हैं। तो आप लोग को दया नहीं आती इन मुनियों पर कि बेचारे आपका सम्मान से नाम ले रहे हैं, कि आपको वो सम्माननीय बनाना चाहते हैं और आप लोग उन पर दया नहीं करते। कोई अहमदाबाद से आया, इतनी दूर से आया है गुरु चरणों में, ये कोई रिश्तेदारों के दर्शन करने नहीं आए, गुरु चरणों में आए हैं। तो हम यही भावना भाते हैं कि कब तक हमारे दर्शन करोगे, कभी तो अपने भी दर्शन कर लो। कब तक हमसे कहोगे महाराज जी पीछे से आशीर्वाद दे दो, पीछे से आशीर्वाद दे दो। कैसे है पीछे से आशीर्वाद दे दो? अरे क्या तुम लेते हो, खुद की ही पीछे ले लो और दिन भर सर पे ठोकते रहना। हाँ, काहे कि दूसरे के पीछे के आशीर्वाद लेते हो, अपनी पीछे लो और दिन भर लगाना। हम लोग तो देखो दिन में कोई भी क्रिया करते हैं ना, तो ऐसे पीछे लेकर करते हैं और ऐसे लगाते रहते हैं, नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। हर पीछे दिन भर अपने सर पे लगती है, इससे बड़ा पुण्य क्या होगा। महाराज तो एक ही बार लगा पाएंगे, हाँ, तुम्हें तो हर क्रिया में, सुबह सो के उठे तो सिद्धों की वंदना करी तो पीछे लगाई, मुनि महाराज सामने दर्शन किए तो पीछे लगा के नमो, कहीं भी जाए कोई भी क्रिया करे तो पीछे उठा के करते हो, पीछे लगाते रहते सर पे, नमोस्तु करते रहते। तो बताओ इससे बड़ा पुण्य क्या होगा। कब तक दूसरों से मांगोगे पीछे लगा दो पीछे लगा दो, खुद की ले लो, खुद की ले लो, तब आनंद आएगा। कहते हो महाराज आप किस आनंद में रहते हो, तो हम किस आनंद में रहते हैं ना, एक बार आके यहाँ बैठ के तो देखो। कब आओगे? फिर कहते हो घर जाना है, घर जाना है। कभी निज घर में भी तो जाओ, कभी आनंद तो लो जो मुनि ध्यान में बैठे हैं। तुम कहो हम तो कपड़े पहन के बैठ लेंगे, तो वो आनंद नहीं आएगा, वो आनंद नहीं आएगा। आप लोग कहते हो ना यहाँ आनंद आ रहा है, संग है, आनंद आ रहा है, 4 महीने को आनंद आ रहा है। अरे 4 महीने का क्या आनंद लेना, जो आनंद लेना तो जीवन पर्यंत का लो।
जीवन पर्यंत का आनंद लो। देखो हम यहाँ बैठे, जिस दिन से हम गुरु जी के पास आए हैं, इनको छोड़ने का मन ही नहीं करता, बिल्कुल मन नहीं करता इनको छोड़ के कहीं जाओ। क्यों? परम आनंद है, परम आनंद है यहाँ पे, क्यों छोड़ के जाऊं? मैं तो कहता हूं मैं क्यों काम करूं जब मेरे गुरुजी काम कर ही रहे हैं। पूरे समय पे इतनी मेहनत करते हैं, आप लोग सब देखते हो ना, सुबह 3 बजे से उठ के मेहनत में लग जाते हैं और रात के 11 बजे तक मेहनत करते रहते हैं। जब बेमेहनत कर ही रहे हैं तो मैं मेहनत क्यों करूं? मैं आराम से आनंद लेता हूं। ऐसे ही आप लोग क्यों घर की मेहनत में लगे हो? काय क्लेश, संक्लेश, भाव, क्रोध, कषाय, दिन भर यही चल रहा है और मिलता क्या है? क्या मिला? अभी जो करोगे फिर बाद में फिर भुगतोगे, करोगे भुगतोगे कि नहीं? कि जो पूर्व में किया वो आज भोग रहे हो, तो अभी घर जाके क्या करने वाले हो? अब सोचना घर जाके क्या करने वाले हो, घर लौट के जाके क्या होने वाला है। वही पांचों पाप, वही चार कषाय। तो बंद होगा कि नहीं होगा? और जो बंद होगा तो फिर भोगोगे। कौन सी? वही चार गतियां, वही चार गतियां, वही दुख। सुख कहाँ है? कहाँ है सुख? आज कम से कम यह चिंतन करना कि सुख कहाँ है, मुझे सुख कहाँ मिलता है। जहाँ सुख मिलता है वहीं भागते हो, तो सोचो मुझे सुख कहाँ मिलेगा। अगर आप लोग को सुख घर में मिल रहा होता तो सब लोग यहाँ क्यों आते? क्यों दिल्ली से लोग चले आए, क्यों भोपाल से चले आए, कहाँ कहाँ से नहीं चले आए, दुर्ग भिलाई से तक चले आए। और रायपुर से भी लोग अपना क्लिनिक छोड़कर, दुकानें छोड़कर, सब छोड़कर चले आए सुख पाने में। आए इतनी दूर क्यों? सुख मिल जाए, सुख मिल जाए। जब सुख मिल ही रहा है गुरु चरणों में तो छोड़ के क्यों जाते हो? क्यों जाते हो? क्यों जाते हो? क्यों उस वापस उस नरक में जाना चाहते हो? बताओ, सब लोग हाथ उठाओ, किन किन को नरकों में जाना है, किस किस को नरक जाना है? हाथ उठा के बता दो मुझे नरक जाना है। जिन जिन को नरक जाना हो ना तो घर चले जाना, और जिन जिन को सुख में जीना हो तो गुरु की शरण में आ जाना। इनसे परम शरण कुछ नहीं है। पढ़ते हो ना, चत्तारि मंगलम, अरिहंता मंगलम, सिद्धा मंगलम, साऊ मंगलम, केवली पढ़त तो धम्मो मंगलम। तो धर्म की मंगल शरण है कि नहीं? चत्तारि शरणम पप्पजामी, सिद्धे शरणम पप्पजामी। सिर्फ पढ़ते ही हो कि कुछ विचार भी करते हो कि किसकी शरण में जाऊं?
माँ की शरण में जाऊं कि पिताजी की शरण में जाऊं? पापा पैसे देते हैं तो उनकी शरण में जाऊं, कि ऑफिस में बॉस पैसे देता है उनकी शरण में जाऊं, कि क्लिनिक में आके पेशेंट पैसे देता है तो उसकी शरण में जाऊं? किसकी शरण में जाऊं? अब विचार कर लो कि किस में उड़ना है, कि नाव की शरण में जाऊं, कौन से शिप में जाऊं कि 6 महीने मुझे कहाँ रहने पड़ जाए, फिर देवशास्त्र गुरु मिले ना मिले। सोच लो किसकी शरण में जाना है, कि घर वाली की शरण में जाना है कि घर वाले के शरण में जाना है। पति मारे बीबी की गाली सुने, किसकी शरण में जाऊं कि इस देवशास्त्री गुरु की शरण में आऊं। अब जो बुद्धिमान होंगे, वैसे तो आप लोग सब ज्ञानी हो ही, अब सबकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा होगी, सबकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा होने वाली है कि कौन किसकी शरण में जाता है, कौन आज अपने जन्म को स्वीकार करता है कि मुझे इस जन्म में कष्ट है, मुझे इस जन्म में कष्ट ही कष्ट है। जिन जिन ने इस जन्म के कष्ट को देख लिया है, मरण के कष्ट को देख लिया है, वे सब इस उच्च आसन पे बैठे हैं। और जो आगे जन्म के कष्ट से मुक्ति पाना चाहते हैं तो वे छोटे वाले आसन में बैठे हैं। और जिनको जन्म में कष्ट दिखता नहीं है, उनको इसी जन्म में सुख दिख रहा है, वे सब नीचे बैठे हैं। अब सोच लो कि आपको अगर इस जन्म में इस घर के क्लेश से, घर के वातावरण से कष्ट दिखता हो, तो आप मुनि आर्यिकाओं के संग में पहुंचे, उनसे अनुरोध करें, हे गुरु महाराज, कल आपने देखा था ना, 4 भैया जी लोग गुरु जी से अनुरोध कर रहे थे कि हमें इस अब जन्म मरण से बहुत कष्ट महसूस हो रहा है, तो आप हमें इस जन्म मरण से मुक्ति का राह दिखाएं, आप हमें दिगंबरी दीक्षा प्रदान करें जिससे हम इस जन्म जरा से मुक्ति को प्राप्त कर सकें। अब फिर किसी के रोना धोना ना पड़े सुनने। कभी आपने देखा मुनि महाराज को रोते? नहीं देखा ना। कभी किसी माता जी को रोते देखा? किसी साधु को रोते नहीं देखा। वे तो हमेशा मंद मंद मुस्कान में अपने आनंद के विभोरों में रहते हैं। गुरु जी को देखा ना, कितने आनंद में रहते हैं। वे ध्यान भी करें तो मंद मुस्कान के साथ अपने आनंद ले रहे हैं अंदर का, उन्हें कोई मतलब नहीं। अब बस यही आनंद की अनुभूति जिन जिन को करनी हो तब ये सब गुरु की शरण में आए। एक छोटा सा भी नियम ले लिया तो भव से तर जाओगे। आज ये संस्कार डाल लिए तो भवो भवो में काम में आएगा। एक जीव ने कौवे का मांस खाने का त्याग किया था तो वह स्वर्ग में देव हो गया। फिर तो आप सब तो जैनी हो, उसको तो गुरु कितनी बार मिले थे? जंगल में एक बार गुरु मिले तो उसने नियम ले लिया, एक बार देखने से ही नियम ले लिया। और आप तो रोज देखते हो हम लोग को, तो भी घर नहीं छूटता, तो भी आलू नहीं छूटता, प्याज नहीं छूटता, रात्रि भोजन नहीं छूटता है, काय क्लेश के संस्कार नहीं छूटते। क्या आप लोग उस भील से भी गए गुजरे हो? अब देखते हैं कौन कहाँ जाता है, कि वो भील श्रेष्ठ है कि आप आर्यवंशी हो। आप लोग तो सब कहाँ के हो? आर्यवंश के हो, आर्य कुल के हो। अब देखते हैं आर्य कुल के व्यक्ति क्या करते हैं। और आप तो सब रायपुर शहर के बड़े बड़े शहरों के हो, कितने बुद्धिमान हो। अब आप सबकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा आप स्वयं करेंगे। हम क्या करेंगे ना, गुरुजी करने वाले हैं। आप सबकी बुद्धिमत्ता का परीक्षा आपको स्वयं करनी है कि मुझे जीवन में क्या करना है, कि मुझे नरक जाना है कि मुझे मोक्ष जाना है। आप निर्णय स्वयं करो, अपना निर्णय करो और अपने जीवन का कल्याण करो। बस यही भावना है कि सारे जीव इस जगत में सुखी रहें। संपूज्यकानां प्रतिपालकानां यतीन्द्र सामान तपोधिनानां देष्ठस्य राष्ट्रस्य पुरस्सुराज्ञ करो तो शांतिम भगवान जिनेन्द्र, करो तो शांतिम भगवान जिनेन्द्र। बस यही भावना मैं भाता हूँ, हे भगवान जिनेन्द्र, इन सबको शांति की प्राप्ति हो, यह सब भी मोक्ष मार्ग पर लगें और अपने आत्मा का कल्याण कर इस भवों में ना भटकें। बोलो भगवान महावीर स्वामी की, आचार्य गुरुदेव विशुद्ध सागर जी महामुनिराज की।
नमः स्तेभ्यः। नमः स्तेभ्यः। श्रीमत्पुरं गम्भीरं स्याद्वाङ्लाञ्छिनं धिया त्रिलोकिनाथस्य साशिनं जिनसाशिनं साशिनं जिनसाशिनं साशिनं जिनसाशिनं। नमो रिन्ताडुं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो छायाणं नमो लोई सौसाहुणं। अनंत अनंत परम सिद्ध भगवान की, एक जटगवान मल्लिनाथ स्वामी की, एक जटगवान महावीर स्वामी की, परम पूज्य आचार्य भगवान कुंद कुंद स्वामी की, परम पूज्य आचार्य विराग सागर मुनि महाराज की, अहिंसामय विश्व धर्म की। बंधु अंतिम तीर्थ वर्धमान स्वामी के शासन में हम सही विराजते हैं। तीर्थंकर जिनेन्द्र की पीयूष देशना जिनेन्द्र हरि मनुष्य जगत कल्याणी है। ये सर्वज्ञ शासन नमो सुशासन जयवंतो जयवंतो वीतराग सुवर्ण संस्कृति। भगवत अरहत परमेश्वर तीर्थंकर जिनेश्वर देव ने संपूर्ण वसुंधरा को वस्तु तत्व का दिव्य संदेश दिया है। जो सुनाना जानता है, सुनना जानता है और सुनने से आने के साथ समझना जानता है, निश्चय व्यवहार की धाराओं को वही जीव पुष्कल जिनेन्द्र की देशना के फल को प्राप्त होता है। जो पुरुष सुनना तो जानता है, सुनाना नहीं जानता। जो सुनाना जानता है, सुनना नहीं जानता है, और दोनों में विवेक रखना नहीं जानता है, वह मित्र कुमति को खड़ा करता है, कुमति को खड़ा करता है। अरहत दर्शन को, जिन शासन को बेही जयबंत तो जीवंत रख पाएंगे, जिनके श्री मस्तिष्क के अंदर शादबाद अनेकांत विराजमान है।
जिसके अंतःकरण से स्यादवाद अनेकांत पलायन कर गया है, वे कभी जिन शासन को जयवंत नहीं कर पाएंगे। असमर्थ जनों से शासन दूषित होता है, असमर्थ जनों से मेरे मित्र धर्म दूषित होता है, असमर्थ जनों से संस्था विकृत होती है। इसलिए वालासक्त जनाश्रयाम, वालासक्त जनाश्रयाम, जो वाले असक्त हैं, ऐसे लोगों के माध्यम से मेरे मित्र धर्म दूषित हो सकता है, संस्कृति दूषित हो सकती है, तत्व दूषित हो सकता है। इसलिए ऐसे बाल असक्त जनों को देख करके उनकी कमियों को तो ढक लेना, परंतु उनको समझाने की भी कोशिश करना। असक्त जब भी विकास छाबड़ा जी संस्कृति का, साहित्य का, साम्राज्य का हिरास होगा, असमर्थ जनों से होता है, असमर्थ जनों से होता है। इसलिए जैन सिद्धांत में पहले ही लिखा रखा हुआ है, जो असमर्थ हैं उन्हें उनकी अनुकूल साधना का मार्ग दिखाया जाए। निर्गंत मुनि दशा अरिहंत दशा है, अरहंत मुद्रा है। इस मुद्रा को जो संभाल नहीं सकता है, ऐसा बाल है, पीछे लेकर के वो बचपना करके घूमे चारों ओर, उससे क्या दिगंबर मुनि की प्रशंसा होगी? उपहास होगा। कोई असमर्थ है, उसको विहार करने की सामर्थ्य नहीं है, चलने की क्षमता समाप्त हो चुकी है। मित्र वो कह रहे मुझे दिगंबरी दीक्षा चाहिए, तुम चल नहीं सकोगे तो क्या प्रथम दिन से ही आपको डोली लेके चलेंगे क्या? असमर्थ है, मार्ग दूषित होता है, मार्ग दूषित होता है। इसलिए सिद्धांत कह रहा है वाला सक्त जनाश्रयाम, बाल असक्त, इनसे धर्म की वंचना हो सकती है। इसी प्रकार से जो जीव सभा को संभालने में बाल है, सभा को संभालने में असमर्थ है, ऐसे पुरुष को विशाल सभा में नहीं उतरना चाहिए। सभा को देख करके वक्तव्य करना चाहिए। आचार्य भगवंत यही यहाँ पर कह रहे हैं कि सुने निपुण पुरुष है जो सापेक्षता से युक्त व्याख्यान करता है, वह सुने नीति निपुण है जो पक्ष को लेकर के पक्ष को लेकर के व्याख्यान करता है और सापेक्षता शून्य होकर के व्याख्यान करता है, वह स्यादवाद शासन को स्थापित नहीं कर पाएगा, वो मिथ्यात्व को खड़ा करके चला जाएगा। अपनी प्रज्ञा में निर्णय की सामर्थ्य चाहिए। सातों तत्वों की प्ररूपणा अनेकांत से होगी। सातों तत्वों की प्ररूपणा करने वाला स्यादवाद होगा। सातों तत्व अनेकांत पूर्ण है और प्रत्येक द्रव्य सतरूप है और प्रत्येक द्रव्य असतरूप है। जब प्रत्येक द्रव्य सतरूप है, प्रत्येक द्रव्य असतरूप है, यही भ्रम खड़ा कर देते जैनी लोग। ऐसा कहेंगे शंकराचार्य। प्रत्येक द्रव्य सतरूप है, प्रत्येक द्रव्य असतरूप है, और सतरूप असतरूप द्वैतभूत, सतरूप असतरूप द्वैतभूत। सभी समझने की कोशिश करो। अब आपको सुनते सुनते बहुत दिन हो गए, सब ज्ञानी हो चुके हो। प्रत्येक द्रव्य सतरूप है, प्रत्येक द्रव्य सतरूप है, ऐसा कोई भी पृथ्वी पर वसुंधरा पर तीन लोक में, इस लोकाकाश में कोई ऐसा द्रव्य नहीं है जो सतरूप न हो, ऐसा द्रव्य भी नहीं है जो असतरूप न हो। ज्ञानी पर्यांतर की दृष्टि से, पर्यांतर की दृष्टि से, क्षेत्रांतर की दृष्टि से, स्वभावांतर की दृष्टि से, महात्मा यशोधर सागर जी, सारस्वत सागर जी, स्वभावांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है, क्षेत्रांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है, क्षेत्रांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है, पर्यांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है, भावांतर की दृष्टि से यानी पर्यांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है, कालांतर की दृष्टि से वस्तु असद्भूत है। ज्ञानियों, सब कुछ समझ में आने वाला, मैं समझ में नहीं आ रहा ना? यदि समझ में नहीं आ रहा है तो समझ में आ सकता है। समझ में नहीं आ रहा है ऐसा आप मानते हो तो समझ में आ सकता है। जो समझ में भी नहीं आया और यूं कह रहे कि समझ में आ गया, वो नहीं समझ सकते। बहुत सारे लोग कक्षा में बैठ करके अध्यापक जी पूछते हैं, छात्रों समझ में आ गया, तो कौन अपने आप को कहे कि मैं होशियार नहीं हूं, बोले आ गया, अब उन्हें कभी समझ में नहीं आएगा। ये मत सोचो कि गुरु हंसी करेंगे, ये मत सोचो गुरु हंसी करेंगे। अरे गुरु के सामने हंसी हो जाएगी तो जगत के सामने प्रशंसा मिलेगी।
जो गुरु के सामने प्रशंसा चाहते हैं वे 100% जगत में हंसी के प्राप्त होंगे। वैद्य के सामने तुम निरोग बन के आए हो, अब तो तुम्हारा रोग ठीक हो गया। वैद्य के सामने निरोग होके आए हो तो तुम्हारा रोग ठीक हो गया। कुछ ऐसे किसी को गुप्त रोग हो गए, वो शर्म कर रहा है, जयेश भाई बोले वैद्य जी मैं पूर्ण ठीक हूं, पूर्ण ठीक हूं। तो कहेगा ठीक हो, मेरी फीस दो, मैं जाता हूं, अब तुम ठीक रहना। मालूम चला जब तक वैद्य जी अपने घर नहीं पहुंच पाए तब तक ज्ञानी ऊपर चला गया, क्योंकि पूर्ण ठीक थे ना वो। जैसे वैद्य के सामने जो रोग है उसको उद्घाटित कीजिए, और गुरु के सामने जो अज्ञानता उसे उद्घाटित कीजिए, और राजा के सामने जो समस्या उसे उद्घाटित कीजिए, और पिता के सामने अपनी पीड़ा को व्यक्त कीजिए। यदि पति के सामने अपने अंदर की बात कहो, मित्र से अपनी गहरी बात बताओ, यदि शांति से जीना चाहते हो तो। बराबर समझ में आ गया? मुमुक्षु निर्मल गोंदिया भैया समझ में आ गया? प्रत्येक वस्तु सद्भूत है, प्रत्येक वस्तु असद्भूत है। समझ में आ गया? समझाओ फिर। कितने भेद गिनाए थे मालूम विकास? कुछ लोगों को समझ में आ जाता प्रत्येक वस्तु सद्भूत है, मतलब नित्य ही है। कुछ लोगों को समझ में आ जाता प्रत्येक वस्तु असद्भूत है, यानी अवस्तु अभावभूत है। तो अभावभूत है तो वस्तु कैसे? वो सद्भूत ही है, सद्भूत ही है तो परमन कैसे? यदि सत ही है तो परिणामी कैसे? वो असत ही है तो अवस्तु कैसे वस्तु रूप हो सकती है? इसलिए आपको समझना चाहिए है जितने भंग बनाए हैं आचार्य भगवान आज 732 नंबर की गाथा में, 727 नंबर की गाथा में यही समझा रहे हैं कि जो जीव समझते नहीं है, वक्ता का कर्तव्य है, जैसे मरीज नहीं देखता, मरीज नहीं देखता कौन सी जाति का वैद्य है, अपना रोग ठीक कराना चाहता है। सच्चा वैद्य होगा तो नहीं देखता कौन सी जाति का मरीज है, उसके प्राण बचाना चाहता है। ऐसे सदगुरु का कर्तव्य है, ये ना देखें कौन सी जाति का जीव है, ये देखें जीव का अज्ञान मिट जाए। और मेरे मित्र मित्र ज्ञान बनने के इच्छुक ये सोचे कौन सी जाति के साधु परमात्मा महात्मा है, ये ना देखे, ये देखे मुझे सद्बोध कहाँ मिल रहा है। हर व्यक्ति के मस्तिष्क में जस्सा एक निर्णय की मशीन लगी हुई है। आप शास्त्रों को उपदेश कर सको ना कर सको, पर शास्त्र के विपरीत बोलने वाले को तुम पकड़ लोगे। मैं स्पष्ट कह रहा हूं, विकास ऐसा होता है। आप कोई व्याख्या करो, सामान्य लोग बैठे हुए हैं, अपन को लगता है ये सब अज्ञानी जीव हैं। हाँ, जैसा अपन व्याख्यान करे कर नहीं पाएंगे। जरा भी आपने ज्यादा दूर मत जाइए, आप तो शब्द नहीं कहीं साथ विचार करके बोल दो। यहाँ पर ये नहीं बताएंगे आपने कौन से नए के साथ गड़बड़ किया है, लेकिन ये पकड़ लेते कि ये गलत बोल दिए हैं। नवीन, ओ भैया नवीन कब आई थी? नवीन भैया कब आई थी, कब जा रही हो? हैं? मित्र समझो मैं क्या बोल रहा हूं। नवीन भैया जी कब आई थी, कब जा रही हो? ठीक बोल रहा हूं मैं, ठीक बोल रहा हूं? हैं? कुछ गड़बड़ हुआ कि नहीं हुआ? क्या हुआ? देखा, ये शब्द नहीं के साथ व्यभिचार हुआ है मित्र। बोले कैसा? आपने पुल्लिंग में स्त्रीलिंग का प्रयोग कर दिया, पुल्लिंग में स्त्रीलिंग का आपने व्यभिचार किए, दोष किया है। बोले क्या? नवीन भैया जी आप कब आई थी? नवीन भैया जी अब कब जाएंगी आप? अब माना कि जिसको साथ नहीं का ज्ञान नहीं है, पर इतना तो समझ में आ रहा है कि ये कुछ गड़बड़ हो रहा है। बोले क्यों? नवीन भैया जी आप कब आए थे, कब जाएंगे, ये तो बात जम रही है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये मैंने क्यों बोला, इसलिए बोला है कि हमने आपसे पूछा, सबको समझ में आ गया क्या? सब कह रहे समझ में आ गया। हाँ, बहुत सारा समय विषय समझ में तो आता है पर वचन में नहीं आता। बहुत सारा विषय समझ में आता, वचन में नहीं आता है। और बहुत सारे लोगों को वचन में तो आता है, समझ में नहीं आता।
ऐसे भी लोग जगत में वचन में आता है। बोले कैसे? एक बच्चे को नबीन ने खड़ा कर दिया और नीचे स्वयं बैठ गए। बोल बेटा आत्मा स्वभावम प्रभाव भिन्न। तो बालक बोल रहा है आत्मा स्वभाव प्रभाव भिन्नम, ज्ञाता ज्ञायक स्वरूपोहम भगवत स्वरूपोहम। अब बच्चे को ये मालूम नहीं है ये भगवत क्या होता है, वो ज्ञायक क्या होता है, चित ब्रह्म क्या होता है, चेतन पिंड ज्ञान घंट कंटो की ज्ञायक स्वभाव क्या होता है, उसे एक भी शब्द का बोध नहीं है, लेकिन रट रहा है, बोल भी रहा है। तो मतलब शब्द में तो आ रहा है पर समझ में नहीं आता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको सब समझ में आता है लेकिन वक्तव्य करने की वाकपटुता नहीं है, तो समझ में तो आता है लेकिन वचन में नहीं आता है। वे प्रबल पुण्यात्मा जीव हैं जिनको वचन में भी आता है और समझ में भी आता है और स्वभाव में भी आता है। विराजो ज्ञानी कब आए थे? ओहो, कोई चिढ़ाना नहीं भाई, नहीं तुम बाहर भैया निकले बोले आप पूछो कब आई थी, मैं तो आपको समझा रहा था। कभी कभी मालूम कोई भिन्न प्रांति जहां हिंदी का प्रयोग नहीं होता है, वे जब हिंदी बोलते हैं ना तो उनकी हिंदी सुनने में हिंदी वालों को बड़ा अच्छा लगता है। बोले क्यों? कहीं लिंग भी विचार करते हैं तो कहीं संख्या भी विचार करते हैं, कहीं संज्ञा भी विचार करते हैं, कहीं सर्वनाम भी विचार करते हैं, मालूम, कहीं क्रिया का भी विचार करते हैं, कहीं कर्ता का भी विचार करते हैं, कहीं कर्म का भी विचार करते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये सारा व्याकरण का विषय है, भले व्याकरण का विषय हो लेकिन आप सभी लोग इसका प्रयोग करके बोलते हो। देखिए कैसे कैसे मुमुक्षु अनिल कनाडा अहमदाबाद से अशोक भैया जी गाड़ी से गुरु दर्शन के लिए आए हैं। देखो सभी दिमाग लगाइए, अनिल कनाडा जी, अशोक भैया जी गुजरात से अहमदाबाद से रायपुर गुरु दर्शन के लिए वाहन से आए हैं। ठीक बोला? ठीक बोला? ये नहीं कौन बोल रहा है? क्यों?
है? पहाड़ से नहीं आए, वाहन से आए। बस ज्ञानी, इसलिए सुनना भी चाहिए है और समझना भी चाहिए। देख मित्र, ये पूरा उपदेश एक कक्षा के रूप में चल रहा है, इसमें आपको समझना है हम क्या सुन रहे हैं। और आज का जो विषय ना, 727 नंबर की गाथा है, वो इसी विषय को लेकर आई है। अब देखिए यहाँ पर विकास भैया, इसमें कर्ता भी आया है, इसमें कर्ण भी आया है, इसमें क्रिया भी आई है, इसमें कर्म भी आया है। अनिल भैया, अशोक भैया, कर्ता क्या है? कर्ता। वाहन से करण चल के आए हैं, क्रिया दर्शन के लिए। अब भले संप्रदान है, लगता संप्रदान है, पर वो है कर्म। क्यों आए, किसको आए? इसलिए कई बार भाषा वैज्ञानिक शब्द का ठीक अर्थ नहीं निकाल पाते, और कई बार सिद्धांतवादी भाषा का ठीक काम नहीं कर पाते। अब जहां पर आपने कारक का अध्ययन कर लिया, तो कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग संबंध काकी के रारी रे नानी ने अधिकरण में पे पर संबोधन भो रे अहो। ये आपने षटकारक कहिए, सप्तकारक कहिए, अष्टकारक कहिए। अब ये तीन भेद क्यों कर दिए? अध्यात्म षटकारक मानता है, संबोधन हटा दो 7 कारक होते हैं, वो संबोधन जोड़ो तो 8 कारक हो गए। अब जो भी तुम व्याख्या करोगे तो इस आपके कारक लगेंगे। अब कारक लगाते समय जितने रट्टम रट्टा कारक पड़े हैं वो कारक के साथ अर्थ का दुर्व्यवहार करेगा, क्योंकि जहां पर चतुर्थी लगना चाहिए वहां पर षष्ठी का भी प्रयोग होता है, जहां पर चतुर्थी लगना चाहिए वहां षष्ठी का प्रयोग होता है। अनिल कनाडा जी मित्र, रजक के लिए, धोबी के लिए वस्त्र दे दीजिए, वो ब्राह्मण जी आए हुए हैं, उनको वस्त्र दे दीजिए, तो इसमें कौन सी विभक्ति लगेगी?
दे दीजिए। आपने तो ये पढ़ा है, आपने तो ये पढ़ा, नमः स्वस्ति वषट लंब योगे चतुर्थी। तो नमः स्वस्ति स्वधा वसट लंब योगे चतुर्थी। नमः के अर्थ में, वषट के अर्थ में, स्वाहा के अर्थ में, सुधा के अर्थ में, अलंब के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, बराबर। तो देने के अर्थ में दानार्थे चतुर्थी, बालक दानार्थे चतुर्थी। परंतु ब्राह्मण के लिए भी वस्त्र दिया जा रहा है और धोबी के लिए भी वस्त्र दिया जा रहा है, तो चतुर्थी विभक्ति लगना चाहिए क्या? नहीं लगेगी। ब्राह्मणाय विप्राय वस्त्रम ददातु, ब्राह्मण के लिए तो वस्त्र दो और रजकस वस्त्र वस्त्रम ददातु। अब सुनिए, धर्मार्थम दानार्थम चतुर्थी, हिंसार्थम षष्ठी। ये जो ब्राह्मण के लिए तुमने दान दिया है, मुनि के लिए कोई दान आहार दिया, वो उसमें चतुर्थी का प्रयोग होगा, लेकिन ब्राह्मण के लिए चतुर्थी का प्रयोग होगा। धोबी को कपड़े धोने के लिए दिए है ना, इसमें चतुर्थी का प्रयोग नहीं होगा। क्यों? हिंसार्थे षष्ठी, इसमें आपने कपड़े धोने के लिए दिए उसमें हिंसा होगी और वापस लोगे आप पुनः धोबी से कपड़े वापस लोगे ना, तो चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग नहीं लगा पाएंगे आप, वहां पर षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होगा। अब जिस व्यक्ति ने मात्र रट्टम रट्टा पड़ा हुआ है, व्याकरण को न पढ़ करके रटा हुआ है, वो तो सब जगह चतुर्थी का प्रयोग करेगा। इसलिए कोई ये ना सोच बेटे इस प्रवचन को सुन करके कि विशुद्ध सागर जी व्याकरण की व्याख्या कर रहे हैं। ये व्याकरण की व्याख्या तुमको जो दिख रही है ना, ये जैन आगम की व्याख्या चल रही है। आपको बोध होना चाहिए द्वादशांग के अंदर व्याकरण भी है। इसको कहते हैं, हमारे कई आचार्यों के नाम के आगे बैठो भैया दोनों, कई आचार्यों के नाम के आगे दो से ये लिखा त्रिविद्याचार। क्या लिखा? त्रिविद्याचार। तो त्रिविद्याचार का मतलब समझना चाहिए। जो आचार तीन वेदों के ज्ञाता हैं वे त्रिविद्याचार हैं। जिसको, जिसके लिए, जिनके लिए, अब देखो शब्दों को पकड़िए, जिसको, जिनके लिए, जिनको, जिन्हें।
शब्द एक ही अर्थ को कह रहे हैं, लेकिन सारे शब्दों के अर्थ अलग हैं। जिनको, जिसको अब सामान्य शब्द नहीं है, देख रहे हैं ना, जिनको, जिसको सामान्य आदमी को बोलते हैं जिसको, जिनको। जब हमारे पूज्य होते हैं, परम पूज्य होते हैं, हम जिसको नहीं बोलेंगे, जिन्हें नहीं बोलेंगे, जिनको नहीं बोलेंगे, जिसको नहीं बोलेंगे, जिन्हें बोलेंगे। क्या बोलेंगे? जिन्हें। कारण पूज्यों के साथ बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। रावण आया था, रावण आया था कैलाश पर्वत पर, राम आए थे। आपको कौन सा अच्छा लग रहा है? देखना, रावण आए थे। अरे तुम लोगों को अच्छे नहीं लग रहा? अरे वो भी तो सलाका पुरुष है ना, दोस्त जी बिराजो, वो भी तो सलाका पुरुष है ना। रावण आए थे। ओ हो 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 हो, सुब्रत सागर जी भैया, इन सारे जगत के ज्ञानियों को समझा दो, तुम ऐसा जियो कम से कम कि शब्द भी तुमको सम्मान दे पाए। शब्द भी रो पड़े कि मेरा प्रयोग कहां कर दिया। कक्का, रावण आया था, अच्छा लग रहा है, रावण आया था। कोई बोलेगा राम आया था? ये क्या बोलते हो, राम आए थे। पूज्यों के साथ बहुवचन का प्रयोग होता है। ये बातें सीखो, नहीं तो लोग कहेंगे चौमासा हो गया अभी तक बोलना नहीं सीखे। इसलिए बिराजो कक्का जी कहती है शांत, क्या आनंद आ गया, उनकी मिश्री घुल गई। जैसे कहा, बोले गुरुजी ने हमसे बोला, बोले बिराजो कक्का जी। आ नरेंद्र भैया गुरु कृपा, कैसी गुरु कृपा बरस रही है, जहां देखो वहीं गुरु बुला लेते हैं। ओ हो हो। मित्र, मित्र, शब्द शास्त्र कह रहा है कि ऐसा क्रियाकल्प करो, क्रिया कार्य करो, जिससे कि मैं आपके साथ अच्छा जुड़ पाऊं, मेरे तेरे साथ मुझे अशुभ रूप में ना जुड़ना पड़े। रावण बेचारा राम से ज्येष्ठ था कि नहीं उम्र में। अब यह आपको विषय पकड़ना चाहिए, कितनी बड़ा आदमी उम्र में हो, कितनी गुणों में बड़ा हो, लेकिन एक अवगुण प्रवेश कर जाए उसको मेरे मित्र बच्चे बच्चे एक वचन का प्रयोग करते हैं।
यदि अपने नाम के आगे बहुवचन का प्रयोग कराना हो, अपने नाम के आगे बहुवचन का प्रयोग कराना हो, तो मेरे मित्र गुणों का बहुमान करना सीखो। पर हमारे गुणों का बहुमान करने का अर्थ जो है ना नरेंद्र भैया दूसरा है। हमारे जो बहुमान गुणों का करने का अर्थ दूसरा है। हो सकता है विकास छावड़ा का दूसरा हो, मित्र हमारा अर्थ दूसरा है। एक गुणों का बहुमान ये है कि आपने जितने प्रकार के अच्छे गुण होते हैं उनको एक कागज पर लिखा और लिख करके सिर पर रखा और नाच रहे हो, बोले क्या है? अच्छे गुणों का बहुमान कर रहा हूं। ए शब्द नय में चला गया जी, शब्द के बहुमान में डूब गया। एक बहुमान वो है, यदि नरेंद्र भाई गुरु भक्त हैं, देव कुमार जी जिनवाणी के भक्त हैं, निखिलेश भैया तीर्थों के भक्त हैं, इन सारे गुणवानों को देख करके सुधीर बाकलीवाल ने, गजेंद्र भाई ने उनको गजरा पहना दिया, अब माला पहना दिए। बोले महाराज जी हम तो धर्म धर्मात्मा का बहुमान करते हैं। प्रदीप आया, चंदन की कीचड़ लगा गया माथे पर, बोले हम तो बहुमान करते हैं, सम्यक दृष्टि का बहुमान करते हैं, सम्यक ज्ञानी का बहुमान करते हैं, सम्यक चारित्र का बहुमान करते हैं। बहुत अच्छा करते हैं आप, करना ही चाहिए। लेकिन मित्र मैं जिस लक्ष्य पर तुमको ले जा रहा हूं, चाहे तुम किसी को तिलक लगाओ तो तुमने ठीक किया, धर्मात्मा का सम्मान करना चाहिए। चाहे तुम माला पहनाओ, तुमने ठीक किया, धर्मात्मा का बहुमान करना चाहिए। तुमने भेंट दी किशोर भैया, ठीक है, बहुमान करना चाहिए। परंतु इसे हम रत्नात्रय का बहुमान नहीं मानते, इसे हम रत्नात्रय का बहुमान नहीं मानते हैं। ये परकृत पर का बहुमान है। आपने रत्नात्रय का बहुमान कब किया? यदि महात्मा यशोधर सागर जी मौन रख करके, दृष्टि को नीचे कर करके शांति से Aahar Charya को गए, ना हूं किया ना हाँ किया, जैसा मिल गया शांति से आहार लेके आ गए, अपने कक्ष में शांति से सामय करने बैठ गए।
सामयिक पूर्ण स्वाध्याय करने बैठ गए, स्वाध्याय पूर्ण हुआ ध्यान करने बैठ गए, ध्यान पूर्ण हुआ पुनः स्वाध्याय करने बैठ गए, स्वाध्याय पूर्ण हुआ पुनः प्रतिक्रमण करने बैठ गए, प्रतिक्रमण पूर्ण हुआ पुनः स्वाध्याय करने बैठ गए, मुनिराजों की सेवा करने चले गए। मित्र, अब मैं कहूंगा ऐसे व्यक्ति से कि तुमने रत्नात्रय का बहुमान किया है, रत्नात्रय का बहुमान किया है। जो व्यक्ति जितना अधिक मौन रखेगा उसका उतना सत्यव्रत अच्छे से पलेगा। बोले तो विचार के बोले, अन्यथा मौन रखे। हंसी मजाक किया, आपने सत्यव्रत का अपमान किया है, सत्यव्रत का अपमान किया है। सत्यव्रत का अपमान कर दिया आपने, चारित्र मुनि कर्म का आश्रय कर लिया, बराबर चारित्र मुनि कर्म का आश्रय कर लिया। ओहो, गजेंद्र भैया ने कहा गुरुजी मुझे दो प्रतिमा चाहिए। गुरुजी ने आपको प्रसन्न होकर कल्याणार्थ दो प्रतिमा के व्रत दे दिए। और अब गजेंद्र सभा में आगे बैठना शुरू हो गए, क्योंकि प्रतिमाधारी बन चुके हैं। पर जीवन के जिस दिन ली थी ना, उस दिन से ही निर्णय किया था मुझे पालन नहीं करना। अब प्रतिमाधारी नाम तो हो गया और प्रतिमा का पालन किया नहीं। हे मित्र, ये आपने व्रती व्रतों का अपमान कर दिया। इससे चारित्र मुनि कर्म का तीव्र आश्रय होगा और समाज तुमको सम्मान व्रती के नाम से दे रही है, सो मायाचारी का भी आश्रय होगा। और मालूम चला लोग धर्मात्मा कह के मुझे बुलाता रहा और हम त्रियंच बन के पहुंच गए, हाथी बन के गलियों में घूम रहे हैं और लोग मेरे लिए जहां मेरी समाधि हुई थी, मृत्यु हुई थी, वहां चबूतरा पर दीपक जला रहे हैं। और मालूम चला उस दीपक की बाती को बुझाने के लिए हम चूहा बन के वहीं घूम रहे हैं। ऐसा मत मानना गजेंद्र भैया कि जिस चबूतरे पर दीपक रखा जा रहा है, वो चबूतरा जिसके ऊपर बना हुआ है, ऐसा पुरुष कहीं भगवान ही बन चुका हो, ऐसा भी हो सकता है। यदि मायाचारी की साधना चल रही थी, उसी चबूतरे पर गिलहरी गिरगिट, गिलहरी गिरगिट मित्र चूहे बन के घूम रहे थे। वो चबूतरे में बिल बना के रह रहे थे। बोले क्यों? संस्कार थे कि मैं यहीं जला था।
बड़े बड़े लोगों को संभल के रहना चाहिए, बड़े बड़े लोगों को संभल के रहना चाहिए। पंडित इनका भय निकल जाता है, पापों से पूर्ण अभय हो जाता है। उस अधिकार हमारे पास, कुछ भी करा सकते, कुछ भी कर सकते हैं। मित्र गजेंद्र भैया, मित्र गजेंद्र भैया, चाहे साधु महात्मा का हाथ हमारे सिर पर हो, चाहे कोई राजा के राजनीति का हाथ सिर पर हो, ये दोनों हाथ इस पर्याय के पुण्य के साथ हैं। पुण्य क्षीण होते ये दोनों हाथ कुछ नहीं कर पाएंगे। मित्र, आपका भावों की विशुद्धि साथ देगी। इसलिए मालूम कितने लोग गजेंद्र मुझे फुलाने आ जाए, मैं तो आंख बंद करता हूं और मूंग की दाल को देखता हूं। कितने लोग फुलाने आ जाए, मैं ये आपको समझा रहा हूं, नरेंद्र भैया को समझा रहा हूं, चंदू भाई, मित्र, कितने लोग फुलाने आ जाएं, प्रशंसा करने लग जाए आपकी, तुरंत ही मूंग की दाल देखना और संक्रांति देखने लग जाना, पर्व का दिन देख लेना, कोई विशेष पर्व तुम्हारे घर में त्योहार आ रहा हो तो बुंदेलखंड के लोग सबसे पहले मूंग की दाल फुलाते हैं।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सुनील जैन, श्रीमती मंजू जैन, प्रभात नगर, मेरठ। स्वर्गीय श्री फकीर चंद जैन, स्वर्गीय श्रीमती सरोज देवी जैन, चिलकाना, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश।
स्वर्गीय श्री घीसूलाल जी पाटनी, श्रीमती इंदू जी जैन, पायल जी जैन, हर्ष जैन, यामिनी जैन, अजमेर, राजस्थान।